आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ई कक्षाओं में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। विषय सामाजिक कक्षा आठ, हमारे अतीत भाग एक का आप अध्ययन करने जा रहे हैं, जिसमें अपन आज अध्ययन करेंगे। अध्याय एक को अपन पहले शुरू कर चुके हैं, कब, कैसे और कहाँ। आज जिस प्रकरण का अपन अध्ययन करेंगे वो प्रकरण है हम किस तरह जानते हैं। हम किस तरह जानते हैं, भारतीय इतिहास के पिछले 250 साल का इतिहास लिखने के लिए इतिहासकार कौन से स्रोतों का इस्तेमाल करते हैं। अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार किए गए सरकारी रिकॉर्ड इतिहासकारों का एक महत्वपूर्ण साधन होते हैं। अंग्रेज़ों की मान्यता थी कि चीज़ों को लिखना बहुत महत्वपूर्ण होता है। उनके लिए हर निर्देश, हर योजना, नीतिगत फैसले, सहमति, जांच को साफ साफ लिखना जरूरी था। ऐसा करने के बाद चीज़ों को अच्छी तरह अध्ययन किया जा सकता था और उन पर वाद विवाद किया जा सकता था। इस समझदारी के चलते ज्ञापन, टिप्पणी, प्रतिवेदन पर आधारित शासन की संस्कृति पैदा हुई है, जो वर्तमान समय में भी चल रही है। ये सारी देन है वो अंग्रेजों की। कक्ष भी बनवा दिए, तहसील के दफ्तर, कलेक्ट्रेट, कमिश्नर के दफ्तर, प्रांतीय सचिवालय, कचहरी, सबके अपने रिकॉर्ड रूम होते थे। महत्वपूर्ण दस्तावेजों को बचाकर रखने के लिए अभिलेखागार और संग्रहालय जैसे संस्था संस्थान भी बनाए गए। ये उनका रिकॉर्ड जो सुरक्षित रखने के लिए उन्होंने ऐसे संग्रहालय वो बनवाए। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में प्रशासन की एक शाखा से दूसरी शाखा के पास भेजे गए पत्रों और ज्ञापनों को आप आज भी अभिलेखागारों में देख सकते हैं। वहां आप जिला अधिकारियों द्वारा तैयार किए गए नोट्स, रिपोर्ट पढ़ सकते हैं या ऊपर बैठे अफसरों द्वारा प्रांतीय अधिकारियों को भेजे गए निर्देश और सुझाव देख सकते हैं। उन्नीसवीं सदी के शुरुआती सालों में इन दस्तावेजों की सावधानीपूर्वक नकलें बनाई जाती। सर्वेक्षण का बढ़ता महत्व। औपनिवेशिक शासन के दौरान सर्वेक्षण का चलन भी महत्वपूर्ण होता गया। अंग्रेजों का विश्वास था कि किसी देश पर अच्छी तरह शासन चलाने के लिए उसको सही ढंग से जानना बहुत जरूरी है, जैसा कि भारत पर भी हुआ। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत तक पूरे देश का नक्शा तैयार करने के लिए बड़े बड़े सर्वेक्षण किए जाने लगे। गाँव में राजस्व सर्वेक्षण किए गए। इन सर्वेक्षणों में धरती की सतह, मिट्टी की गुणवत्ता, वहाँ मिलने वाले पेड़ पौधों और जीव जंतुओं तथा स्थानीय इतिहास व फसलों का पता लगाया जाता था। अंग्रेजी अंग्रेज़ों की राय में किसी इलाके का शासन चलाने के लिए इन सारी बातों को जानना ज़रूरी था। उन्नीसवीं सदी के आखिर से हर दस साल से जनगणना भी की जाने लगी। जनगणना के ज़रिए भारत के सभी प्रांतों में रहने वाले लोगों की संख्या, उनकी जाति, इलाके और व्यवसाय के बारे में जानकारियाँ इकट्ठा की जाती थी। इसके अलावा वानस्पतिक सर्वेक्षण, प्राणी वैज्ञानिक सर्वेक्षण, पुरातात्विक सर्वेक्षण, मानवशास्त्रीय सर्वेक्षण, वन सर्वेक्षण आदि कई दूसरे सर्वेक्षण भी किए जाते थे। जैसे जनगणना का उदाहरण आया, वो आज भी प्रत्येक दस वर्ष बाद जनगणना होती है। रिकॉर्ड्स के इस विशाल भंडार से हम बहुत कुछ पता लगा सकते हैं, फिर भी इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है कि ये सारे सरकारी रिकॉर्ड हैं। इनसे हमें यही पता चलता है कि सरकारी अफसर क्या सोचते थे, उनकी दिलचस्पी किन चीज़ों में थी और बाद के लिए वे किन चीज़ों को बचाए रखना चाहते थे। इन रिकॉर्ड से हमें ये समझने में हमेशा मदद नहीं मिलती है कि देश के दूसरे लोग क्या महसूस करते हैं और उनकी कार्रवाइयों, लेकिन सरकारी रिकॉर्ड्स के मुकाबले उन्हें ढूंढना ज़रा मुश्किल साबित होता है। इस लिहाज से लोगों की डायरियाँ, तीर्थ यात्राएँ और यात्रियों के संस्मरण, महत्वपूर्ण लोगों की आत्मकथाएँ, स्थानीय बाजारों में बिकने वाली लोकप्रिय पुस्तक पुस्तिकाएँ महत्वपूर्ण हो जाती हैं। जैसे जैसे छपाई की तकनीकी फैली, अखबार छपने लगे और विभिन्न मुद्दों पर जनता में बहस भी होने लगी। नेताओं और सुधारकों ने भी अपने विचारों को फैलाने के लिए लिखा, कवियों और उपन्यासकारों ने अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के, लेकिन ये सारे स्रोत उन लोगों ने रचे हैं जो पढ़ना लिखना जानते थे। इनसे हम ये पता नहीं लगा सकते हैं कि आदिवासी और किसान खदानों में काम करने वाले मजदूर या सड़कों पर ज़िंदगी गुजारने वाले गरीब किस तरह से अनुभव से गुजर रहे थे। ये भी हमारे को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो पढ़ी लिखी पीढ़ी थी उन्होंने अपना जितनी भी जो जहाँ भी गए, जैसी भी सुविधा अनुसार उन्होंने वो सारा लेख है वो लिपिबद्ध कर दिया। लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो निरक्षर थे, अनपढ़ थे, मजदूर थे, किसान थे, खदानों में काम करने वाले थे, उन लोगों का अनुभव वो हम इसमें साझा नहीं कर सकते। कल्पना कीजिए कि आप इतिहासकार हैं और आप ये पता लगा सकते हैं कि आज़ादी मिलने के बाद एक दुर्गम आदिवासी इलाके की खेती में क्या बदलाव आए हैं। इन जानकारियों को ढूँढने के विभिन्न तरीकों की सूची बनाइए। कक्षा कार्य में देखिए, पहला प्रश्न बनता है, अंग्रेजों ने तमाम दस्तावेजों को संभाल कर रखने के लिए क्या प्रयास किए? औपनिवेशिक शासन में सर्वेक्षण का महत्व क्यों बढ़ा? अधिकृत रिकॉर्ड से हमें क्या पता नहीं चलता है? ये तीन प्रश्न आपके कक्षा कार्य में है। गृह कार्य में देखिए, सही और गलत बताएँ। जेम्स मिल ने भारतीय इतिहास को हिंदू, मुस्लिम, ईसाई और तीन कालखंडों में बांट दिया था क्या? सरकारी दस्तावेजों से हमें ये समझने में मदद मिलती है कि आप लोग क्या सोचते हैं। अंग्रेज़ों को लगता था कि सही तरह शासन चलाने के लिए सर्वेक्षण महत्वपूर्ण होते हैं। इनमें सही और गलत का चयन करना आपको पीडीएफ देख के भी कर सकते हैं आप।
जेम्स मिल ने भारतीय इतिहास को किस तरह कालखंडों में बांटा, उसमें क्या समस्याएँ थी? अगला प्रश्न बनता है, अंग्रेजों ने सरकारी दस्तावेजों को किस तरह सुरक्षित रखा? और अंतिम प्रश्न बनता है, इतिहासकार पुराने अखबारों में जो जानकारी जुटाते हैं वह पुलिस की रिपोर्टों में उपलब्ध जानकारी से किस तरह अलग होती है? इस तरह से अपना ये पहला पाठ है वो यहीं समाप्त होता है।